Hello friends, Nikita's kitchen food channel में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ पेस्ट्री का वीडियो शेयर करने वाली हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे सेवन इंच की केक टीन में ये केक स्पॉन्ज बेक किया है। 220 ग्राम मैंने यहाँ प्रीमिक्स लिया था। पिल्सबेरी का प्रीमिक्स, चॉकलेट प्रीमिक्स जो है वो मैंने यहाँ यूज़ किया है। तो ये केक स्पॉन्ज मैंने अच्छे से बेक कर लिया है। अब इसे ये ठंडा हो गया है तो इसे मैं आइसिंग कर लूँगी और आइसिंग करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो पेस्ट्री के डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ में शेयर किए हुए हैं, इसीलिए मैं डिटेल वीडियो यहाँ पे शेयर नहीं कर रही हूँ। सिर्फ इसका डेकोरेशन कैसे करना है यही मैं आज के वीडियो में आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो आप देख सकते हैं इसे मैंने आइसिंग करके आधा घंटा फ्रीज में रखा था, तो ये अच्छे से सेट हो गया है। तो जैसे हम केक को आइसिंग करते हैं तो केक हम 10-15 मिनट फ्रीज़ में रखेंगे तो भी चलेगा, लेकिन जब भी हम पेस्ट्री बनाते हैं तो उसके लिए हमें केक जो है वो अच्छे से सेट होना चाहिए, तो इसीलिए मैंने आधा घंटा इसे रखा था। अब इसका डेकोरेशन है वो कर लेते हैं। तो डेकोरेशन के लिए मैंने यहाँ पे चॉकलेट गनाश लिया है और चॉकलेट गनाश जो है वो मैं केक के ऊपर डाल रही हूँ और केक के ऊपर डालने के बाद हमें इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। तो ऊपर का जो सरफेस है वही मैं कवर कर रही हूँ, यहाँ पे मुझे ड्रिपिंग वगैरह कुछ भी नहीं देना है। तो पेस्ट्री आप कोई भी ले लो, सेम ही होती है, सेम ही इसका आइसिंग जो है वो सेम प्रोसेस होता है। सिर्फ आपको अलग-अलग फ्लेवर की जो जब आप पेस्ट्री बनाते हैं तो आपको चॉकलेट या क्रश का यूज़ करना होता है। तो सिंपल मैंने इसे आइसिंग कर लिया था चॉकलेट गनाश क्रीम में मिक्स करके थोड़ा सा। अब मैं डेकोरेशन कर रही हूँ। तो ये गनाश जो है ये मैंने अच्छे से यहाँ पे स्प्रेड कर लिया है और चॉकलेट गनाश डालने के बाद अच्छे से स्प्रेड करने के बाद हमें इसे आधा घंटा और फ्रीज़ में सेट करना है, क्योंकि अगर हम इसे अच्छे से सेट नहीं करेंगे तो इसकी कटिंग जो है वो अच्छे से नहीं होगी। केक में चलता है अगर थोड़ा कम टाइम भी हम फ्रीज़ में सेट करें, लेकिन पेस्ट्री के लिए हमें एक से डेढ़ घंटा कंपलसरी इसे हमें फ्रीज़ में सेट कर लेना है। अब मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ। तो ये जो हमने केक आइसिंग किया है इससे हमारी आठ पेस्ट्री बनने वाली है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ स्केल का यूज़ मैं यहाँ कर रही हूँ पेस्ट्री की कटिंग करने के लिए। आप पैलेट नाइफ़ का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास नाइफ़ है थोड़ा बड़ा तो उसका भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो आप पहले थोड़ा देख लें इसकी कटिंग कैसे करनी है, सेम इसके पीस निकलने चाहिए। तो केक हमारा जो है वो अच्छे से सेट हो गया है, तो आप देख सकते हैं इसकी कटिंग भी अच्छे से हो रही है। तो पेस्ट्री बनाते वक्त आपको यही इसी बात का ध्यान रखना है कि आपका केक जो है वो अच्छे से सेट होना चाहिए। तो देखिए आठ पेस्ट्री हमारी बन गई है, इसकी कटिंग हो गई है। अब यहाँ मैंने वन एम नंबर का नोज़ल लिया है और उससे मैं यहाँ फाइनल डेकोरेशन जो है वो कर रही हूँ। क्रीम में मैंने थोड़ा सा गनाश डाला था, तो आप क्रीम का कलर देख सकते हैं, थोड़ा सा गनाश डाला था इसीलिए थोड़ा डार्क कलर आया है।
बिल्कुल थोड़ा सा ही गनाश मैंने यहाँ यूज़ किया है क्रीम में, बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। और इस तरह से मैं यहाँ पे रोजेट बना रही हूँ। और थोड़ा सा सामने मैं यहाँ पे जैसे स्टार होते हैं उस तरह से स्टार यहाँ बना रही हूँ। तो डेकोरेशन और आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं, आपको जैसा डेकोरेशन पसंद हो। अब यहाँ ऊपर से थोड़े से मैं चोको चिप्स डाल रही हूँ। अगर आपके पास चोको चिप्स नहीं है तो आप चॉकलेट ग्रेट करके डाल सकते हैं या फिर ओरियो बिस्किट जो है वो भी लगा सकते हैं, डेयरी मिल्क चॉकलेट लगा सकते हैं आप, या अगर आपके पास कोई स्प्रिंकलर है आप वो भी लगा सकते हैं। तो चोको चिप्स मैंने यहाँ डाल दिए हैं। अब मेरे पास यहाँ चेरी है, तो पेस्ट्री जो है वो चेरी के सिवा अधूरी होती है। चेरी हर पेस्ट्री में अच्छी लगती है दिखने में, तो इसीलिए मैं यहाँ पे चेरी भी लगा रही हूँ। तो हर एक पेस्ट्री में मैंने यहाँ एक चेरी लगा दी है और बीच में भी एक चेरी मैंने यहाँ पे लगा दी है। तो आप देख सकते हैं पेस्ट्री हमारी पूरी तरीके से डेकोरेट हो गई है। इसकी प्राइस की मैं बात करूँ तो आप इसे फिफ्टी रुपीज़ में पर पीस बोल रही हूँ, फिफ्टी रुपीज़ पर पीस आप इसे सेल कर सकते हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपको ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।